नमस्कार दोस्तों, मैं दीप्ति गुप्ता स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ऑनलाइन परीक्षा संस्थान Pariksha Plus पर। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे यूपी टेट 2017 का प्रीवियस ईयर इंग्लिश का पेपर। आज के वीडियो में आपके 15 क्वेश्चंस रहने वाले हैं। इसका पार्ट टू होगा, उसमें आपके नेक्स्ट 15 क्वेश्चन रहेंगे और आपका 2017 का भी पेपर सॉल्व हो जाएगा। इसके पहले मैं आपको 18 और 19 के भी पेपर सॉल्व करा चुकी हूँ। उनको अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो सबसे पहले आप जाके उनको देख लीजिएगा और एग्जाम में जाने के पहले आप एक बार सारे प्रीवियस ईयर को ज़रूर कर लीजिएगा। मेरी आपसे ये गुजारिश रहेगी जिससे आपका पेपर अच्छा अटेम्प्ट हो पाएगा, ठीक है। उससे भी पहले आप सभी को बता दूं, अगर बात कर लेते हैं हम लोग शिक्षा भर्ती से रिलेटेड कोर्सेज की, तो हमारे ऐप पर सुपर टेट का भी बैच चल रहा है जो कि सिर्फ और सिर्फ 899 रेट में आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है। जिसके लिए आपको क्या करना रहेगा, प्ले स्टोर से आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद अगर आप बैच में इनरोल होना चाहते हैं तो आप डेमो लेकर के बैच में इनरोल हो सकते हैं। अगर कोई भी क्वेरी है आपको तो इन दोनों नंबर्स पे कॉल करके आप ऑफिस में बात कर लीजिए, आपकी क्वेरीज को सॉल्व कर दिया जाएगा। क्लियर है आप सभी को? इसके बाद हम लोग अब अपने क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पहले में आपसे कहा गया है कि which of the following is a correct expression, यानी कि इन चारों में से आपसे पूछा गया है कि इन चारों में से कौन सा करेक्ट है, ठीक है। As cheerful as a lark, या फिर as busy as a bat, या फिर as cunning as a dog, या फिर as happy as a donkey. तो गाइज आप सभी बताएंगे इसमें कि इसमें क्या सही होगा। तो देखो ये बेसिकली आपको याद ही करना पड़ेगा। As cheerful as a lark का जो आपका मतलब होता है, हिंदी मतलब, उसका मतलब होता है कि बहुत अधिक खुश होना, ठीक है, यानी कि एक्सट्रीमली हैप्पी, ठीक है, एक्सट्रीमली हैप्पी। ये आपकी एक तरीके की आ, क्या कह सकते हैं, एक तरीके का मतलब उदाहरण टाइप का है, जिसे आप मतलब फिगर ऑफ स्पीच लाइक कह सकते हैं। As cheerful as a lark, इसमें आपका सिमिली फिगर ऑफ स्पीच भी यूज़ हुआ है, जैसे कि आपको बताया था मैंने लास्ट वीडियो में कि लाइक और एज का अगर यूज़ होता है तो वहाँ पे सिमिली माना जाता है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो जाएगा। इसका जो मीनिंग है वो क्या है आपका, एक्सट्रीमली हैप्पी। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू आपसे कह रहा है कि the sentence this is the house in which I was born is, आपका कौन सा ये सेंटेंस है, सिंपल सेंटेंस है, कंपाउंड सेंटेंस है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, या फिर कंपाउंड कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। तो गाइज आप सभी को ये पहचानना पड़ेगा कि आना चाहिए आपको पहली बात तो कि ये किस तरीके से पहचाने जाते हैं। तो मैं आप सभी को बता दूं ये एक प्रकार का आपका कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होते कौन से हैं? कॉम्प्लेक्स सेंटेंस वो सेंटेंस होते हैं जिनमें कम से कम मिनिमम एक क्लॉज आपका पाया जाता है, ठीक है। अब क्लॉज क्या है इसमें, इस सेंटेंस में अगर हम लोग देख लें तो इस सेंटेंस में जो क्लॉज है आपका वो आपका ये है कि in which I was born, यानी कि उसी घर की बात करी जा रही है जिसमें वो पैदा हुआ है, ठीक है। तो इसमें ये जो क्लॉज है वो आपका एडजेक्टिव क्लॉज है। क्लियर है आप सभी को?
बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री आपसे कह रहा है कि इन चारों में से कौन सा आपका प्रीपोजिशन है। तो बियॉन्ड है, एंड है, येट है और नाउ है। तो गाइज आप सभी को इसमें सिंपल सा आंसर पता ही होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, बियॉन्ड आपका प्रीपोजिशन हो जाएगा, बाकी तीनों आपके प्रीपोजिशन के अंतर्गत नहीं आते हैं। ठीक है, बात आपको क्लियर होगी यहाँ तक की। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कह रहा है कि which of the following word is an adverb. ठीक है, एडवर्ब आपसे पूछा गया है, इसमें आपके चार ऑप्शन है, अपेस, फेस, मीक या फ्यूरी। ठीक है, अब एडवर्ब बेसिकली आपसे इसमें एडवर्ब का मतलब पूछा गया, लेकिन सबसे पहले आपको क्या आना चाहिए, इनकी हिंदी मीनिंग आनी चाहिए। ठीक है, तो हिंदी मीनिंग अपेस का मतलब जो होता है वो आपका क्या होता है, तेज़ गति, ठीक है, हाई स्पीड। फेस आपको पता ही है क्या होता है, चेहरा होता है। ठीक है, मीक क्या होता है आपका, मीक आपने सुना होगा कि बहुत शांत इंसान या विनम्र चीज, विनम्र, उसे आप मीक कहते हैं। ठीक है, फ्यूरी बहुत अधिक गुस्सा को आप बोल सकते हैं, अत्यधिक गुस्सा जो होती है वो आपकी क्या कहलाती है, उसका इंग्लिश मतलब होता है फ्यूरी। ठीक है, अब आपसे इसमें पूछा है इन्होंने एडवर्ब के बारे में, तो एडवर्ब जो है वो आपका क्या हो जाएगा, अपेस हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, अपेस आपका एडवर्ब के अंतर्गत आ जाएगा। बात कर लें अगर फ्यूरी की, तो फ्यूरी आपका नाउन में आ जाएगा। क्लियर है आप सभी को? और वहीं पे अगर हम लोग मीक की बात कर लें तो ये आपका क्या होता है, एडजेक्टिव हो जाएगा, क्योंकि मीक अगर कोई इंसान विनम्र या शांत है तो वो इंसान की विशेषता बताएगा जो कि एडजेक्टिव कहलाएगा। ठीक है, तो लेकिन हमसे आपने एडवर्ब पूछा तो, तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। फाइव आपसे कह रहा है कि the coffee is not too strong it won't keep us awake. ठीक है, मतलब कॉफ़ी उतनी स्ट्रांग नहीं है, ये हम लोगों को जगा नहीं पाएगी। ठीक है, तो इसमें आपको क्या इन्होंने बोला है कि इस सेंटेंस को आप सिंपल सेंटेंस में ज्वाइन कीजिए। ठीक है, ऐसा कौन सा इन चारों में से सेंटेंस है जो सिंपल सेंटेंस है। The coffee is not too strong to keep us awake, या फिर coffee is not strong and will not keep us awake, ये तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि इसमें एंड लग गया है। ठीक है, is not too strong so it won't keep us awake, ये भी नहीं होगा। Is not too strong so as to keep us awake, ये तो सेंटेंस ही गलत लग रहा है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो कैसे जाएगा, देखो सिंपल सेंटेंस वो सेंटेंस होते हैं जिनमें सिर्फ और सिर्फ एक फाइनाइट वर्ब पाई जाती है। ठीक है, तो फाइनाइट वर्ब जो एक सिर्फ पाई गई है वो आपकी सिर्फ और सिर्फ किस में पाई गई है, ऑप्शन नंबर ए में पाई गई है, इसलिए आपका यहाँ से ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। सिक्स आपसे कह रहा है कि my son and my daughter are are very fond of Herself, each other, themselves या फिर हिमसेल्फ। अब देखो अगर दो लोगों की अगर हम लोग बात कर लें, दो लोगों की अगर हम लोग बात कर लेते हैं आपस में, तो उसके लिए जो आपका यूज़ होता है वो क्या यूज़ होता है, ईच अदर यूज़ होता है। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number B, the sorry my son and my my daughter are very fond of each other. Clear है आप सभी को? क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी हो जाएगा आपका। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। सेवन आपसे कह रहा है कि give one word for one who hates mankind. ठीक है, अब आपसे वन वर्ड सब्सटीट्यूशन इन्होंने पूछ दिया है इसमें कोई मतलब इसका मतलब क्या होता है जो आप मैनकाइंड से हेट करता है। ठीक है, तो इसमें चार आपके ऑप्शंस दिए गए हैं, ना, नाजिस्ट, फैसिस्ट और मिस एंथ्रोप या सैडिस्ट। ठीक है, तो देखो इसको आपको पता होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा, मिस एंथ्रोप। ठीक है, एंथ्रोप मीन्स होता है मानव, मिस एंथ्रोप मतलब जो हेट करता हो। ठीक है, मैनकाइंड से जो हेट करता है वो आपका क्या कहलाता है, मिस एंथ्रोप। सेवेंथ का आपका सी हो जाएगा राइट आंसर। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। एट आपसे कह रहा है कि let the book be given. इसमें आपको जो ये तो आपका पैसिव वॉइस है, आपको पता ही है, मैंने आपको लास्ट वीडियोस में बताया भी, अगर आपने देखा होगा तो आप पहचान गए होंगे। इसको आपको सिंपल सेंटेंस में कन्वर्ट करना है। ठीक है, अब पहला ऑप्शन है आपका give me the book, give the book, please transfer the book, can you give the book. ये तो देखो आपका आ, क्या है, इंटरोगेटिव है, तो आपका ये तो बिल्कुल इस तरीके से लेट से पैसे बनेगा ही नहीं। ठीक है, बात कर लेते प्लीज़ ट्रांसफ़र दी बुक, तो इसमें आपका रिक्वेस्ट एंड ऑल की गई है, तो you are requested to like, इस तरीके से आपका बनेगा। अब बात कर लेते गिव मी द बुक, तो फिर इसमें जो मी है ये आपका सब्जेक्ट बनेगा जाके ना, तो ये लेट से नहीं बनेगा। बात कर लेते हैं question sorry option number B की, तो बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, let the book be given, क्योंकि इसमें कोई आपका इस तरीके से सब्जेक्ट बनने वाला नहीं है, इसलिए आपका लेट से ये सेंटेंस बनेगा। ठीक है, पैसिव वॉइस में, और ये आपका एक्टिव वॉइस है, यही आपका सिंपल सेंटेंस कहलाएगा। ठीक, क्लियर है आप सभी को? एट्थ का आपका बी हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। नाइन आपसे कह रहा है कि I asked Sheela if I might know her father. ठीक है, ये आपका इनडायरेक्ट में दिया है, आपको डायरेक्ट सेंटेंस में इसको चेंज करना है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी आपका पूछा गया है। ठीक है, तो आपको ग्रामर में अच्छी नॉलेज होनी चाहिए मेरे हिसाब से, अगर आपने यूपी टेट में इंग्लिश ली हुई है। ठीक है, अब देख लेते हैं हम लोग कैसे ये बनेगा। ठीक है, देखो पहला आपका ऑप्शन दे रहे हैं I said to Sheela comma inverted comma may I know your father. अब इसको अगर हम कन्वर्ट करके देखें तो हम लोग देखते हैं कि मे से बना है, पहली बात तो ये इंटेरोगेटिव है तो आस्क्ड लगेगा, बिल्कुल सही है, I asked Sheela, यहाँ तक तो सही है। इंटेरोगेटिव है तो इफ भी लगा दिया।
ठीक है। May I know your father, अब इस बाद का सेंटेंस है जो सिंपल बनेगा ना, तो आई मे का हो जाएगा माइट, नो your father का हो जाएगा आपका शीला के अकॉर्डिंग हर फादर, तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो गया। क्लियर है आप सभी का। आपका ये वाला एक्टिव, सॉरी एक्टिव, मैंने एक्टिव की बात कर दी, डायरेक्ट सेंटेंस बिल्कुल सही है, ठीक है। बात कर लेते हैं अदर ऑप्शंस की, गलत कैसे है। देखो I told Sheila comma inverted comma, ये तो बिल्कुल गलत है। जब आप डायरेक्ट सेंटेंस में बनाते हैं, ठीक है, तो आपका इस तरीके से, अ, क्या कहते हैं, पहली बात तो ये आपका, अ, इंटेरोगेटिव था तो आपका टोल्ड से सेंटेंस बनेगा नहीं, और अगर बनेगा भी तो आपका यहाँ पे इफ या वो चीज़ लगी होनी चाहिए थी, ठीक है। बात कर लेते हैं टोल्ड से, अ, डायरेक्ट सेंटेंस में होता ही नहीं है, क्लियर है आप सभी को, तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से गलत हो जाएगा। I asked Sheila, I question Sheila, ये वाले आपके गलत हैं। अगर आपने थोड़ी सी भी इंग्लिश पढ़ी हुई होगी ग्रामर तो आप इस चीज़ को समझ पा रहे होंगे, ठीक है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन आपसे कह रहा है कि आपको इसमें ब्लैंक भरना है, ठीक है। The ministers are responsible blank the chief minister of their state for their work, ठीक है। अब आपको टेंथ क्वेश्चन में यहाँ पे फॉर, टू, ऑफ और टुवर्ड्स में से आपको क्या, अ, राइट, अ, क्या कहते हैं ब्लैंक आपको भरना है, ठीक है। अब देखो बात कर लेते हैं अगर रेस्पॉन्सिबिलिटी की, तो रेस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है हमा-, हमेशा रेस्पॉन्सिबल अगर आप होते हैं तो टू समबडी लगता है हमेशा, क्लियर है। तो रेस्पॉन्सिबल समबडी आपका चीफ मिनिस्टर यहाँ पे, अ, मतलब वर्क, अ, काम चीफ मिनिस्टर है यहाँ पे, तो इसलिए आपका responsible to the chief minister हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा, टेंथ का बी। क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। इलेवन आपसे कह रहा है कि करेक्ट कंजंक्शन इसमें आप लगाइए, ठीक है। Blank he had not paid his bill, his electricity was cut off, ठीक है। But he had not paid his bill, ये तो कोई सेंटेंस नहीं बन रहा। आइदर ही, आइदर के साथ हमेशा और लगता है तो ये भी नहीं बनेगा। अनलेस आपका ऑलरेडी नेगेटिव होता है और इसमें नॉट भी लगा है तो ये भी नहीं बनेगा। बचा आपका एक ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। एज आपका लग जाएगा, as he had not paid his bill his electricity was cut off. Clear है आप सभी को। क्वेश्चन नंबर इलेवन का आपका डी सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। ट्वेल्व आपसे कह रहा है कि death lays his icy hand on kings, ठीक है। इसमें आपको क्या बताना है, करेक्ट फिगर ऑफ स्पीच बताना है, मेटाफर है, पर्सोनिफिकेशन है, अपोस्ट्रोफी या फिर सिमिली है। देखो अब इस बात अगर इसकी कर लें तो आप इसमें समझ पा रहे होंगे, इसमें जो, अ, डेथ की बात की गई है, death lays his icy hand on kings, death को ना एक पर्सन के तरीके से इस, इस यहाँ पे शो किया गया है, इसलिए आपका पर्सोनिफिकेशन यहाँ पे हो जाएगा मानवीकरण अलंकार, ठीक है। हिंदी में आपने पढ़ा होगा मानवीकरण, ठीक है।
तो डेथ को जो है वो यहाँ पे कैसे शो किया गया है, एज आ पर्सन यहाँ पे शो किया गया है, इसलिए आपका ये ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। थर्टीन आपसे कह रहा है कि the study of population is known as, ठीक है, ये भी आपसे वन वर्ड पूछ दिया है, इकोलॉजी, एस्ट्रोनॉमी, डेमोग्राफी या फिर जे-, जेनियोलॉजी। तो आप सभी को पता होगा डेमोग्राफी जो है वो आपकी क्या कहलाती है, स्टडी ऑफ पॉपुलेशन कहलाती है। थर्टीन का आपका सी सही हो जाएगा। क्लियर है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। फोर्टीन आपसे कह रहा है कि, अ, मीनिंग आपको बतानी है इस प्रोवर्ब की, a bird in hand is worth two in a bush, ठीक है, आपको इसकी मीनिंग बतानी है, ये कहावत, अ, कौन सी है जिसकी मीनिंग क्या होगी। तो देखो आपने हिंदी में एक, अ, मतलब कई बार एक कहावत सुनी होगी, नौ नगद ना तेरह उधार, यानी कि जो आपके पास है उसी में सेटिस्फाई रहो, बाकी आप और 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 के चक्कर में ऐसे मत पड़े रहो, ठीक है। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ से राइट हो जाएगा। It is better to be satisfied with what you have than to try to get what is not yours. Clear है आप सभी को? तो आपका फोर्टीन्थ का यहाँ पे सी सही हो जाएगा। प्रोवर्ब की ये सीधी सी कहावत है, आपको याद होनी चाहिए, ठीक है, इसमें आपको मैं कुछ और नया नहीं बता सकती। बात कर लेते हैं लास्ट और फिफ्टीन क्वेश्चन की। फिफ्टीन क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि which of the following sounds is not associated with sound of a bell. मतलब इन चारों में से साउंड ऑफ अ बेल कौन सा वर्ड नहीं है, साउंड ऑफ बेल का मीनिंग नहीं है, बाकी तीन है, ठीक है। तो काइम और जिंगल, रिंग और डैंग। तो गाइज आप सभी को शायद पता भी होगा, कुछ लोगों को, कुछ लोगों को नहीं भी पता होगा। काइम और जिंगल है ना, और रिंग, ये सभी साउंड ऑफ बेल्स कहलाते हैं, साउंड ऑफ बेल्स के ही उदाहरण है, ठीक है। लेकिन डैंग की बात कर लें तो ये नहीं है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर डी पंद्रह का राइट हो जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम लोगों ने पंद्रह क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं और नेक्स्ट वीडियो में बाकी के पंद्रह क्वेश्चन भी डिस्कस कर लेंगे। बाकी अगर आपने अठारह और उन्नीस के प्रीवियस ईयर नहीं देखे हैं तो आप उनको ज़रूर देख लें, आपको Pariksha Plus ऐप पर ही मिल जाएंगे, ठीक है। और वीडियो को ख़त्म करने से पहले हर बार की तरह आपको बता दूं, हमारे ऐप पर एल टी ग्रेड का बैच चल रहा है जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ सिक्स नाइन नाइन फीस में प्रोवाइड कराया जा रहा है। कोई भी प्रॉब्लम है आप इन दोनों नंबर्स पे कॉल करके ऑफिस में बात कर सकते हैं। और बैच में इनरोल होने के लिए आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से। उसके बाद आप उसमें एक दो क्लासेस का डेमो लेके आप बैच में इनरोल हो सकते हैं। क्लियर है आप सभी को? तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आप सभी अपना ख्याल रखिएगा।